Hello friends, somya's kitchen में आपका स्वागत है। आज बनाए हैं मैंने मूली के परांठे, बहुत ही टेस्टी बने हैं। ये देखिए, और पूरी अच्छी तरीके से मूली भरी हुई है और फटे हुए भी नहीं हैं परांठे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार और वाइट मक्खन के संग और जो हरी मिर्च बनाई है ना मसाले वाली, उसके संग बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। जाड़े हैं तो जाड़ों में थोड़े से इसी तरीके के पराठे खाना इसी तरीके का चाहिए होता है। तो मैंने ये मूली ली है, जितने पराठे आपको बनाने हो उस हिसाब से आप मूली को ले लें। मूली को छील लेंगे, पहले धो करके अच्छी तरीके से फिर छीलेंगे मूली को, क्योंकि मूली पे भी गंदगी वगैरह लगी होती है। पहले धो लें और फिर मूली को छील लें इस तरीके से। सभी मूली को छील लिया है, आप देख सकते हैं। अब मूली को ग्रेट करेंगे। आप चाहे चॉपर में चॉप कर सकते हैं और चाहे तो जो मिक्सी होती है उसमें ग्रेट कर सकते हैं, जैसे आपको लगे आप ग्रेट कर लें पूरी मूली को। ये मैंने सारी मूली ग्रेट कर ली है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके रख देंगे, जिससे कि जो इसका पानी है वो अलग हो जाएगा और पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे। पूरी वीडियो देखने के बाद ही आपको सारे टिप्स एंड ट्रिक्स पता चलेंगे। तो और ये मार रही हूँ आटा पराठों के लिए, तो थोड़ा सा नमक डाला है और जो नॉर्मल आटा होता है जिस तरीके से मारते वैसे ही मारना है। इसमें कोई ऑयल वगैरह मैंने कुछ घी वगैरह नहीं डाला है। और आटे को मल मल कर इस तरीके से मल मल करके मार रही हूँ, आप देख सकते हैं। इससे क्या है, आटा बहुत ही अच्छी तरीके से गुथता है, एकदम सॉफ्ट पराठे बनते हैं, कड़क पराठे नहीं बनते हैं। अब थोड़ा सा घी लगाएंगे। घी लगाने के बाद फिर से आटे को एक से डेढ़ मिनट तक मलेंगे। और ये देखिए आटा मल करके तैयार हो गया है। आटे को ढक करके रख देंगे जिससे कि आटा फूल जाएगा। 10 से 15 मिनट के लिए आटे को ज़रूर मार करके रखें, जिससे कि आटा फूल जाता है। अब जो मिर्च बनानी है, मिर्च बनाने के लिए मैंने ये थोड़ी मोटी वाली मिर्च ली है। आप अगर ज़्यादा चरपरी नहीं खाते हो तो आप है ना थोड़ी मोटी वाली मिर्च लें, तो वो चटपटी नहीं होती है। इस तरीके से स्लिट करके एक तरफ से कट करेंगे, जिससे कि इसके अंदर हम मसाले को भर सकें। सभी मिर्चों को धो करके इस तरीके से कट कर लिया। और मिर्च थोड़े बड़े साइज़ की थी तो मैं इस तरीके से हाफ स्लिट कर ले रही हूँ, मतलब हाफ कट कर ले रही हूँ, जिससे कि खाने में आसानी रहे। ये नींबू का रस लिया है 2 टेबल स्पून, इसमें काला नमक मिलाएंगे, सादा नमक मिलाएंगे, सौंफ पाउडर मिलाएंगे 2 टेबल स्पून के करीब, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर मिलाया है। और ये थोड़ी सी लाल मिर्च है, हल्दी है और थोड़ी सी अमचूर पाउडर है, करीब 1 टीस्पून, मतलब 3-4 टीस्पून करीब तीनों चीज़ें हैं। तो मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इस तरीके से थोड़ा सा गाढ़ा सा बन जाना चाहिए। बस नींबू में सभी मसाले अच्छी तरीके से डूब जाने चाहिए, मिक्स हो जाने चाहिए। ये देखिए इस तरीके से मसाला तैयार हो गया। बहुत ही झटपट बनने वाली मिर्च है। तो जाड़े हैं, जाड़ों में थोड़ा सा ऐसा रहता है ना कि फटाफट खाना बन जाए और जिस और टेस्टी भी बने, खाने में अच्छा भी लगे। तो इस तरीके से मिर्चों को भर भर के रख लेंगे। और ये मिर्च ना 10 से 15 मिनट के बाद ही खाने के लिए तैयार हो जाती हैं, क्योंकि नींबू की वजह से इसका जो खट्टापन है वो अच्छी तरीके से मिर्चों में आ जाता है। बहुत ही टेस्टी लगती हैं ये मिर्च। आप भी एक बार ज़रूर बना करके देखें अगर।
और कमेंट करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और जो मसाला बचा है ना मैंने, वो भी मसाला इसी में डाल दिया है। अब ये जो मूली का कस है, इसको रखे हुए करीब 10-15 मिनट हो चुके हैं। अब मूली के कस को इस तरीके से निचोड़ लेंगे। मेरे हाथों में जब मूली को निचोड़ते हैं तो जलन बहुत ज़्यादा होती है, मतलब बहुत ज़्यादा जलन होती है, ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने हाथ जला दिए हों। तो इस तरीके से मैं ग्लव्स पहन करके मूली के कस को निचोड़ती हूँ। आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है क्या? कमेंट ज़रूर करें। और ये देखिए कितना सारा पानी बचा है, निकला है मूली का, फेंक देंगे इसको, चाहे तो आटे को मार सकते हैं। अब थोड़ा सा धनिया काट लेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च कट कर लेंगे। तो मैं हरी मिर्च को इस तरीके से कैंची से कट कर रही हूँ, जिससे कि हाथ में मिर्च ना लगे। बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं, आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। और इस तरीके से पराठे बनाएंगे ना तो बार-बार पराठे बनाने का मन करेगा। हरी मिर्च डालने के बाद इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी सौंफ पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, नमक टेस्ट के अनुसार, काला नमक और अमचूर पाउडर, खटाई, सभी मसाले जो अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। ये थोड़ा सा जीरा डाला है, भुना जीरा जो होता है, ये धनिया पाउडर डाला है। और मैं इस लाल मिर्च की जगह इसमें चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाली है, आप चाहें तो लाल मिर्च डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि चिली फ्लेक्स ही डालना ज़रूरी है। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। जब मूली को निचोड़ते हैं तो उसमें थोड़ी सी गट्ठर गट्ठर से पड़ जाते हैं, इकट्ठा सा हो जाता है, तो उसको हाथ से आप इस तरीके से अलग-अलग कर लें, जिससे कि मसाले अच्छी तरीके से पूरी मूली में मिक्स हो जाएं। और जो हम नम, जब नमक डाल करके मसाला मिला करके रखते हैं तो भी थोड़ा सा गीला हो जाता है, तो इसके लिए इसमें आप चाहें तो वन कप के करीब भुजिया डाल दें। ये मैं महीन वाले सेब डाल रही हूँ, चाहे रतलामी सेब डाल दें। और अगर आपके पास ये कुछ भी नहीं है तो एक ब्रेड क्रम, एक ब्रेड का क्रम्स बना करके अच्छी तरीके से मिक्स कर दें, तो ब्रेड पूरे पानी को सोख लेगी। अब पराठे को बेलेंगे। तो पराठे को बेलने के लिए मैंने लोई ली है, लोई में इस तरीके से थोड़ा सा बेल लिया है। बेलने के बाद इसमें देखिए फिलिंग को भरा है, टू टेबल से भी इस ज़्यादा फिलिंग को भरा है इसमें मैंने खूब अच्छी तरीके से फिलिंग को भरा है, जिससे कि खाने में बहुत अच्छा लगता है। जब आप ढाबे वगैरह पर कहीं पे पराठे खाते हैं ना तो उसमें फिलिंग बहुत अच्छे से भरी हुई होती है, तभी पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। तो इसके लिए मैंने फिलिंग को बहुत अच्छे से भरा है। और मूली का कस जो होता है ना, मूली का जो वो एक तरफ गट्ठर सा बन जाता है, उसको हाथ से इस तरीके से थपथपाएंगे ना तो वो पूरे में फैल जाता है। और फिर हल्के हाथ से पराठे को बेल लेंगे, बिल्कुल भी फटा हुआ पराठा नहीं बनता है, आप देख सकते हैं। और मैं कितने आराम से पराठे को बेल रही हूँ, बिल्कुल भी नहीं फटा है। और दोनों तरफ जो फिलिंग है वो अच्छी तरीके से भर जाती है, आप देख सकते हैं। गरम तवे पर पराठे को डाल देंगे। आप चाहें तो लोई को इस तरीके से हाथ से करके भी इसके अंदर फिलिंग को भर सकते हैं। तो आपको जो आसान लगे आप उस तरीके से पराठे को बना सकते हैं, लेकिन आप पराठे को बना करके ज़रूर देखें और कमेंट ज़रूर करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही है। अगर अच्छी लग रही है तो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें। इस तरीके से पराठे को रोल कर लेंगे, बंद कर देंगे।
और फिर से पराठे को बेल लेंगे थोड़ा सा थपथपा करके। बस मूली का ही पराठा इस तरीके से करना पड़ता है और पराठे तो सारी सब जो फिलिंग होती है वो अपने आप ही फैल जाती है पराठे में पूरे में। केवल मूली का पराठा या एक दो पराठे ऐसे होते होंगे जो इस तरीके से गट्ठर सा बन जाता है अंदर से गांठ। तो अब इस तरीके से पराठे को बेल लिया है, आप देख सकते हैं। पराठे को बेलने के बाद जो पराठा तवे पर तज गया उसको पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी पराठा जब सिक जाएगा तब इसको सेक लेंगे घी डाल के, ऑयल डाल के या मक्खन डाल करके। बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं तो घी में ही सेकती हूँ, हर बार मैं आपको बताती हूँ। तो और आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं और आप किस तरीके के पराठे बनाते हैं आप कमेंट करके बताएं। आप भी मुझे कुछ रेसिपीज़ दें अपनी, जिनको कि मैं बना करके वीडियो अपलोड करूं उनकी। तो ये देखिए पराठा कितना अच्छा सिक करके तैयार हो गया, एकदम फूला फूला पराठा बना है। और ये देखिए फिलिंग कितनी अच्छी तरीके से भरी हुई है, ये देख सकते हैं आप। तो मूली का पराठा बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार है। सेम तरीके से और भी पराठे सेक लेंगे। और ये मैंने सर्व किया है मिर्च के साथ, प्याज के साथ, दही के साथ और वाइट बटर के साथ। वाइट बटर की रेसिपी भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, मैंने अभी अपलोड की है, इसका की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो आप उसमें वाइट बटर भी घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लग रहा है। आज तो सच में ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं करनाल के सुखदेव ढाबे पर या उधर जो ढाबे होते हैं ना यूपी साइड, वहाँ पर बैठ कर के खा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बने हैं, आप भी एक बार ज़रूर बना करके देखें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए somya's kitchen.